देखिए, जेह्ड़ा आदमी सच्च बोलदा ना, ओह् बीजेपी आह्लें प्रोपोगंडा लगदा ऐ, लेकिन अज्ज बीजेपी ने देश उप्पर जेह्ड़ा आघात कीता हा, जेह्ड़ा देश द्रोही आह्ला कम्म कीता, अज्ज सारे सामने सत्यपाल मलिक ने अपने नांऽ दा अर्थ अज्ज सिद्ध करी ओड़ेआ कि ओह् वाकई सच्च बोलेआ।
और अज्ज जेह्ड़ा उ'नें सत्य दे मालिक
बिल्कुल सत्य गल्ल ऐ, क्योंकि हर बार विपक्ष जेल्लै सवाल पुछदा हा कि पुलवामा अटैक उप्पर सरकार गी जवाबदेही उप्पर सवाल पुछदा हा, ते मोदी साहब, अमित शाह होर फटोफट बाहर आई जंदे। जिन्ने चौड़े ना, इन्ना चौड़ा झूठ। इ'नें देश लेई अपने आप गी समर्पित नहीं, बल्कि नोटें लेई देश समर्पित करी दित्ते दा।
मारी
एह् झूठे और भगोड़े न। रश्मि जी, इक गल्ल सनाओ, जेह्दा ब्याह् झूठा होऐ, जेह्दे वादे झूठे होन, जेह्दे वादे झूठे होन, ब्याह् झूठा होऐ, जेह्दा विकास झूठा होऐ, जिंदे कोल डिग्री झूठी होऐ, उं'दे कोल कोई सच्च होई सकदा? सिर्फ इक्कै चीज सच्च ऐ उं'दे कोल।
नंबर होर अंदर
तुस आखदे में चाह् बेची, ओह् चाह् पीने आह्ला पूरे देश बिच कोई आदमी नहीं ऐ जिन्नै चाह् पीती ऐ। मतलब उसी केह्ड़ी कब्जी होई, ओह् चाह् पीयै सानूं नहीं लब्भा करदा। पूरे देश बिच ओह् आदमी नहीं होआ।
तों ज्यादा बेरोजगारी नहीं आया।
बेरोजगारी रश्मि जी हल्ले कुत्थै पता तुहानू? भारती जनता पार्टी दे दफ्तर तुस त्रिकुटा नगर दे कार्यालय चली जाओ, जो इ'नें चुक्की ऐ कांग्रेसी, नैशनल कांफ्रेंसी, जि'नें उत्थूं माल कमाया, सब इत्थै कट्ठे होई, बेरोजगारी उत्थै पेदी। हून सारे आखदे कोई आखदा सानूं औह्दा देओ, कोई किश, कक्ख नहीं थ्होआ दा। डरदे मारे आई ते गे। सब तों ज्यादा बेरोजगारी पैह्लें इ'नेंगी ओह् समस्या बननी, चुनाव आंदे अपने इ'नें बेरोजगारी दा बेचारे साह् ही नहीं आ करदा, महंगाई बधा करदी।
साढ़ा डिग्गा रोजगार
कारण सिर्फ इक ऐ, प्रधानमंत्री अनपढ़ ऐ। अस तां बार बार आखने प्रधानमंत्री पढ़े लिखे दा और बोझ भरे दा चाहिदा, जेह्ड़ा मन दी गल्ल टब्बरा कन्नै करै, कम्म दी गल्ल जनता कन्नै करै। इत्थै पुट्ठ होआ दा। ओह् मन दी गल्ल बी बेही जंदे ऐतवार, मन दी गल्ल जो दिला दा गफूर होंदा ओह् जनता कन्नै कड्ढन लगी पौंदे। कम्म दी गल्ल जेह्ड़ा टब्बरा दा निं बनेआ, जेह्ड़ा लाड़ी दा निं बनेआ, जेह्ड़ा मां प्यो दा निं बनेआ, ते सोची लैओ खाल्ली लींग जेह्ड़ी इन्नी लम्मी लंघी दी ओह् कनेह् होने।
दिक्खो ते होंदी ना।
पर आज भी देश के नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। फॉर्मर गवर्नर जम्मू कश्मीर के सत्यपाल मलिक का एक बयान आते ही पूरे देश में बवाल हो गया। उसी के चलते विपक्षी दल लगातार केंद्र सरकार को घेरे हुए हैं और सवाल पूछ रहे हैं कि मोदी जी जवाब दो, मोदी जी जवाब दो। और साथ ही साथ 40 जवानों के जो पुलवामा टेरर अटैक में शहीद हुए थे उनकी, यानी कि उनका हिसाब दो, उनका जवाब दो, आखिर कौन है जिम्मेदार, ये बड़ा सवाल। और जो ही उनका ये बयान आया और बयान आते ही विपक्ष लगातार सत्ता पक्ष को घेरे हुए हैं। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा सत्यपाल मलिक जी ने कि मोदी जी को कुछ खास नाराजगी नहीं है, आपत्ति नहीं है करप्शन से, यानी कहीं ना कहीं उन्होंने देश के प्रधानमंत्री को कटघरे में लाकर, सवालों के कटघरे में लाकर खड़ा कर दिया। चलिए इसी विषय में बात करें, हमारे साथ जुड़ चुके हैं आम आदमी पार्टी के नेता Partap Singh Jamwal। प्रताप जी, किस तरह से आप इन बयानों को लेते हैं? वहां पर वही दूसरी तरफ अगर बात करें तो भारतीय जनता पार्टी के जो नेता है वो तो इसे किनारा कशी करते नजर आ रहे हैं और कह रहे हैं कि जब वो, अ, गवर्नर थे तब उन्होंने ये बातें क्यों नहीं की, ये प्रोपोगंडा किया जा रहा है बदनाम करने का।
देखिए, जेह्ड़ा आदमी सच्च बोलदा ना, ओह् बीजेपी आह्लें प्रोपोगंडा लगदा ऐ, लेकिन अज्ज बीजेपी ने देश उप्पर जेह्ड़ा आघात कीता हा, जेह्ड़ा देश द्रोही आह्ला कम्म कीता, अज्ज सारे सामने सत्यपाल मलिक ने अपने नांऽ दा अर्थ अज्ज सिद्ध करी ओड़ेआ कि ओह् वाकई सत्य दे मालिक न। और एह् पैह्ली गल्ल नहीं ऐ, सत्यपाल मलिक उ'नें किसान अंदोलन जिस बेल्लै चला करदा हा, जिस बेल्लै ओह् पावर बिच हे, एह् आखदे न पावर तों बाहर आइयै, पावर बिच रैंह्दे बी उ'नें एह् गल्ल आखी कि किसान अंदोलन जेह्ड़ा ऐ मोदी साहब गलत करा करदे, तां बी ते सच्च बोलेआ हा उ'नें। हून अज्ज जेह्ड़ा उ'नें सच्च बोलेआ, बिल्कुल सत्य गल्ल ऐ, क्योंकि हर बार विपक्ष जेल्लै सवाल पुछदा हा कि पुलवामा अटैक उप्पर सरकार गी जवाबदेही उप्पर सवाल पुछदा हा ते मोदी साहब, अमित शाह होर फटोफट बाहर आई जंदे। जिन्ने चौड़े ना, इन्ना चौड़ा झूठ मारी ओड़दे ओह्। सिद्धा आखी दे कि तुस ते पाकिस्तानी हो, तुस देशद्रोही हो। अज्ज सत्य सामने आई गेआ कि अगर वाकई ज्हाज देई दित्ते, उं'दे लेई ज्हाज नहीं, अपने लेई ज्हाज त्यार होई जंदे लेई, बक्खरा ज्हाज रक्खे दा अपने लेई। ओह् बी छड्डो, राम माधव आखदे ना आरएसएस आह्ले संघी अपना परिवार त्यागी ओड़दे, इ'नें कोई मोह माया। राम माधव जी जेह्ड़े आखदे देश लेई समर्पित कीते दा अपने आप गी, अज्ज सिद्ध होई गेआ त्रै सौ करोड़ रपेऽ दी जेह्ड़ी एह् लेइयै गे ना रिश्वतखोरी दा आफर, इ'नें देश लेई अपने आप गी समर्पित नहीं बल्कि नोटें लेई देश समर्पित करी दित्ते दा। एह् झूठे और भगोड़े न। रश्मि जी इक गल्ल सनाओ, जेह्दा ब्याह् झूठा होऐ, जेह्दे वादे झूठे होन, जेह्दे वादे झूठे होन, ब्याह् झूठा होऐ, जेह्दा विकास झूठा होऐ, जिंदे कोल डिग्री झूठी होऐ, उं'दे कोल कोई सच्च होई सकदा? सिर्फ इक्कै चीज सच्च ऐ उं'दे कोल, अंधभक्ति। अज्ज पूरा देश जानदा इं'दे कोल सिर्फ अंधभक्ति ऐ।
डिग्री मांग रहे, कल को ये ना आके आपके, आपको भी नोटिस आ जाए लीगल।
नहीं, डिग्री दिक्खो, मोदी साहब जिस वेले कंप्यूटराइज डिग्रियां ही नहीं होंदियां, मोदी साहब कोल डिग्री कंप्यूटराइज। और आखदे मेरा परिवार आर्थिक तंगी कन्नै जूझा दा हा, मैं बड़ी गरीबी दिक्खी दी, मैं चाह् बेची दी। मोदी साहब आखदे ना, मिगी इक गल्ल दस्सो जनाब, जेह्ड़ी कंप्यूटराइज डिग्री तुं'दे कोल आई, मन्नी लेआ डिग्री सच्ची, तुसें अपने परिवार गी तंगी बिच छड्डियै तुस हिमालय केह् लैन चली गे? तुस अपने मां प्यो दे मतलब गरीबी नहीं हटाई सकदे हे? एह् केह्ड़ा तुं'दा राष्ट्र प्रेम जागी गेआ, लेकिन मां प्यो जि'नें जन्म दित्ता ओह् प्रेम नहीं जागेआ। किन्ना झूठ ऐ, सामनै झूठ लब्भा दा। इक नंबर होर, तुस आखदे में चाह् बेची, ओह् चाह् पीने आह्ला पूरे देश बिच कोई आदमी नहीं ऐ जिन्नै चाह् पीती ऐ। मतलब उसी केह्ड़ी कब्जी होई ओह् चाह् पीयै सानूं नहीं लब्भा करदा। पूरे देश बिच ओह् आदमी नहीं, ओह् अजें धोड़ी बाहर ही नहीं आया। मतलब इन्ना पेट खराब होई गेआ, बाहर ही नहीं आई पाया। दूआ नंबर आखदे असें चाह् रेलवे स्टेशन उप्पर बेची, ओह् रेलवे स्टेशन केह्ड़ा हा मिगी दस्सो? रेलवे स्टेशन नहीं अज्ज धोड़ी। हां, शायद जि'यां जुगल किशोर होरें आखेआ कि पुंछ रेल पजाई ओड़ी, ओह् जेह्ड़ा इक इमेजिनेशन आह्ला, जेह्ड़ा सपने आह्ला रेलवे स्टेशन ओह् होई सकदा, बाकी सच्च कक्ख निं ऐ इं'दे कोल। एह् हमेशा झूठ, फ्राड। में आखां
पर, पर एक चीज, अ, बड़े सवाल खड़े करती है कि जब सत्यपाल मलिक जी गवर्नर थे जम्मू कश्मीर के, ये सारी चीजें हुई और सबसे बड़ी बात जब हमने अपने 40 जवानों को खोया, देश का बड़ा नुकसान हुआ, तो उस समय क्यों नहीं सत्यपाल मलिक जी बोले? या यूं कहें, आज ये भी सवाल उठ रहे हैं कि उनसे सिक्योरिटी सुरक्षा वापस ली गई, तभी वो कहीं ना कहीं बौखला कर इस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं।
दिक्खो, गल्ल एह् ऐ कि उ'नें एह् बी गल्ल आखी कि मिगी मोदी ने चुप्प रौह्ने लेई आखे दा हा। और दूआ नंबर, अज्ज सत्यपाल मलिक होर जिस तरह कन्नै, और उं'दी ओह् उम्र निं ऐ इस बेल्लै कि उ'नें कोई पद दी लालचा होऐ, जिसदा एड्डा बड्डा राजनीतिक करियर होऐ ना, ते ओह् इ'यै इ'यै पद दी लालचा करदा निं। और वैसे बी उं'दे बैंक अकाउंट तुस दिक्खी सकदे ओ, तुस उं'दा घर दा रैह्न सैह्न दिक्खी सकदे ओ, इक पी एस ओ दित्ते दा न। उ'नें केह् करनी उस आदमी ने, फकीर आदमी ने सुरक्षा।
और उन्होंने ये भी कहा, जब उनसे सवाल पूछा गया उन पत्रकारों ने, वरिष्ठ पत्रकारों ने कहा क्या करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा मुझे जेल में डाल देंगे। उन्होंने ये भी, इस चीज़ से भी उनको कोई परेशानी नहीं थी।
दिक्खो, उ'नेंगी परेशानी, उ'नें सच्च बोलेआ, और उ'नेंगी शायद इस चीज़ दा मिगी लग्गा शायद इस चीज़ सोचा दे होने कि अज्ज नहीं कल एह् सरकार जेह्ड़ी ऐ वाकई अपने आप गी सुधारग। जिस बेल्लै नेईं सुधरे, उ'नें बी सच्च सामनै लेआए, ते वैसे बी सच्च दा गला तुस मते चिर नेईं घुट्टी सकदे। हून मोदी साहब जेह्ड़े अपने अडानी अंबानी उ'नेंगी रजा करदे, एह् तुहानू केह् लग्गा दा, कोई छुपी रौह्ना केह्? एह् बी बाह्र निकलना ऐ।
पर उन्होंने ये भी, सत्यपाल मलिक जी ने ये भी बात कही, हमने पूरा इंटरव्यू सुना, उन्होंने कहा एक समय वो आएगा कि अडानी भाजपा को ही खा जाएगी और भाजपा दुनिया में ये नाम ही नहीं रहेगा कि कोई भाजपा थी।
दिक्खो, एह् सच्च ऐ, एह् वाकई ठीक आखेआ उ'नें, इक दिन एह् अडानी उंडूनी होने भाजपा गी खाई ओड़ना, और वैसे बी भाजपा गी केह् खाना, भाजपा गी अपने लोकें खाई ओड़ना। सब तों ज्यादा बेरोजगारी रश्मि जी हल्ले कुत्थै पता तुहानू? भारती जनता पार्टी दे दफ्तर। तुस त्रिकुटा नगर दे कार्यालय चली जाओ, जो इ'नें चुक्की ऐ कांग्रेसी, नैशनल कांफ्रेंसी, जि'नें उत्थूं माल कमाए दा, सब इत्थै कट्ठे होई, बेरोजगारी उत्थै पेदी। हून सारे आखदे कोई आखदा सानूं औह्दा देओ, कोई किश, कक्ख निं थ्होआ दा। डरदे मारे आई ते गे। सब तों ज्यादा बेरोजगारी पैह्लें इ'नेंगी ओह् समस्या बननी, चुनाव आंदे अपने इ'नें बेरोजगारी रोजगार कुत्थूं देना। दूआ नंबर, भारती जनता पार्टी जेह्ड़ी इस बेल्लै सत्ता बिच चला करदी ना, इ'यै भारती जनता पार्टी ही जेह्ड़ी आखदी रेही पाकिस्तान का रुपया नहीं गिर- गिरता, श्रीलंका का नहीं गिरता, बांग्लादेश का नहीं गिरता, सिर्फ हिंदुस्तान का क्यों गिरता है? जिसलै मनमोहन सिंह होर प्रधानमंत्री हे, एह् मोदी साहब बोलदे रेह्। अज्ज बेरोजगारी बधी गेदी, अज्ज रपेआ साढ़ा डिग्गा करदा, बेचारे साह् ही नहीं आ करदा, र- महंगाई बधा करदी। कारण सिर्फ इक ऐ, प्रधानमंत्री अनपढ़ ऐ। अस तां बार बार आखने प्रधानमंत्री पढ़े लिखे दा और बोझ भरे दा चाहिदा, जेह्ड़ा मन दी गल्ल टब्बरा कन्नै करै, कम्म दी गल्ल जनता कन्नै करै। इत्थै पुट्ठ होआ दा। ओह् मन दी गल्ल बी बेही जंदे ऐतवार, मन दी गल्ल जो दिला दा गफूर होंदा ओह् जनता कन्नै कड्ढन लगी पौंदे, कम्म दी गल्ल ते होंदी नहीं ना।
पर, पर डेवलपमेंट तो हो रही कह रहे हैं भाजपा के नेता और जनता भी कहती है हाँ डेवलपमेंट तो हो रही है, बड़े बड़े फ्लाईओवर्स बने हैं, रिंग रोड्स बन रहे हैं, पर पर करें वो तो हो रहे हैं, पर वही सवाल जनता का भी कि उन फ्लाईओवर से, रोडों से, बड़े बड़े रिंग रोड से पेट थोड़ी भरता है।
नहीं नहीं, इक डेवलपमेंट होर बी ऐ, इंदे नेता सरकार बिच रौंह्दे, अपना लोन एनपी कराई लैंदे, किड्डी बड्डी डेवलपमेंट ऐ, एह् बी ते डेवलपमेंट ऐ। इंदे एमएलए क्रॉस वोटिंग करियै अपना जमीर बेची जंदे, एह् बी डेवलपमेंट ऐ। हून ईडी आखो लोन एनपी होए दा, ईडी जाग कदी नहीं जानी, क्योंकि ओह् बाकी राष्ट्रवादी ना, बीजेपी दा पड़का पाई लेआ, राष्ट्रवादी बनियै नैशनलिस्टें घर नहीं जानी, उ'नें नैशनलिस्टें घर नहीं जानी। लोन एनपी कराने आह्ले कोई नहीं पुच्छा करदा, आर्मी पर तो सवाल पुच्छी ते अपने बंगले लेई कोई ईडी कोई कानून नहीं अज्ज। हून ते राहत बी थ्होई, हून राहत बी थ्होई।
अभी जो अभी अभी जो पचास अभी पचास लोगों की जो लिस्ट डायरेक्टर स्टेट ने डिपार्टमेंट ने निकाली है।
नहीं, हून वैसे राहत बी थ्होई, ते बंगला नहीं डिग्गा दा, मैडम होरें चिंता करने दी जरूरत नहीं ऐ, उ'नेंगी राहत आई होनी। लेकिन तुस मतलब आर्मी गी कटघरे बिच खड़े करी देओ और आखदे राष्ट्रवादी ऐ, पाकिस्तान दा शुक्रिया अदा होआ करदा हा, एह् उत्थै इ'यां मतलब मुक्ख दर्शक बनियै बैठे दे हे। एह् ओह् भारती जनता पार्टी जिंदा जमीर कोई नहीं ऐ, जिंदा करैक्टर कोई नहीं ऐ, जिंदा कोई चरित्र ही नहीं ऐ। दिक्खो, जेह्ड़ा टब्बरा दा नहीं बनेआ, जेह्ड़ा लाड़ी दा नहीं बनेआ, जेह्ड़ा मां प्यो दा नहीं बनेआ, ते सोची लैओ खाल्ली लींग जेह्ड़ी इन्नी लम्मी लंघी दी ओह् कनेह् होने।
पर आज भी देश के लोग देश अ, मोदी अ, प्रधानमंत्री मोदी जी को पसंद करते हैं।
कोई नहीं पसंद करदा। पसंद कौन करा? मजबूरी आह्ले पसंद करा दे। जिसी पता मेरा जीएसटी सस्पेंड होई जाना ओह् पसंद करा, जिसी पता में शराब दा कारखाना लै लैते दा ऐ, केह् पता कल गी आखन कि तुसें मतलब शराब दे कारखाने बिच घपलाबाजी करे, ओह् आखा दा, जेह्दी कोई इंडस्ट्री फैक्ट्री ऐ ओह् आखा दा, ओह् ओह् बी उप्परले मन का, सच्चे मन का कोई नहीं आखा दा। और एह् बीजेपी आह्ले जेह्ड़े तुस आखे ना गंगा जाइयै पाप उतरी जंदे, रश्मि मैम जी इंदे पाप गंगा जाइयै बी हैनी उतरने आ।
इ'नें उत्थै बी कोई जगह नहीं मिलनी ऐ।
पर, पर ये चीज़ है कि आज के दौर में कोई भी सच बोल कर राज़ी नहीं, कोई भी नीतियों पर बोलता है तो कोई ना कोई उस पर गाज गिर जाती है, चाहे वो व्यापारी हो, चाहे आम जनता हो, कोई ब्यूरोक्रेट्स हो, नेता हो, तो यानी उनसे किसी ना किसी तरह से उन्हें प्रताड़ना का शिकार होना पड़ता है। आखिर कैसे निजात मिलेगी इन सारी परेशानियों से? और आज देश यानी कि लगातार विपक्षी दल, अ, कह रहे हैं कि हमारे 40 शहीद जवानों का जवाब दो, तो को-, क्या लगता है आपको जवाब दे पाएंगे? क्योंकि अभी तक यही, अ, बार-बार विपक्षी दल भी कह रहे हैं कि अभी तक कोई भी प्रधानमंत्री की ओर से या, अ, गृह मंत्री की ओर से कोई भी इस तरह की प्रेस वार्ता नहीं हुई जिसके, अ, माध्यम जो, जो इल्ज़ामात, हम तो इल्ज़ामात ही कहेंगे जो सत्यपाल मलिक जी ने लगाए हैं देश के प्रधानमंत्री पर, उसका स्पष्टीकरण कोई दे।
ਦੇਖੋ, ਪਹਿਲਾ ਨੰਬਰ ਉਹ ਇਲਜ਼ਾਮ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸੱਚ ਹੈ। ਇੱਕ ਦੂਜਾ ਨੰਬਰ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਖੇ ਸਪਸ਼ਟੀਕਰਨ ਦੇਣਾ ਥੋੜੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ। ਇਹਨੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਸਪਸ਼ਟੀਕਰਨ ਦਿੱਤਾ, ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਹੋਣੀ ਅੰਦਰ ਠੋਕੀ ਉੜਗਨ, ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਸਦੱਸਤਾ ਕ- ਕਰੀ ਉੜਗਨ। ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਸਪਸ਼ਟੀਕਰਨ ਬਸ ਇਹ ਆ, ਲਵ ਜਿਹਾਦ ਕੁਦਾ ਕੱਢੀ ਮਾਰਗਨ। ਆਪਣੇ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਸ਼ੀਰਸ਼ ਨੇਤਾ ਜਿੰਦੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਜਾਂ ਉਹਨੇ ਮੁਸਲਿਮ ਧਰਮ ਦੀ ਕੁੜੀਆਂ ਵਿਆਹੀ ਦੀਆਂ, ਉੱਥੇ ਲਵ ਜਿਹਾਦ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਸੈਕੂਲਰਿਜ਼ਮ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਦੇਸ਼ ਲਈ ਇੰਦੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਉੱਪਰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ, ਆਰਮੀ ਦੇ ਲਈ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ, ਜਾਂ ਇਹਦਾ ਲਵ ਜਿਹਾਦ ਆਈ ਜਾਂਦਾ, ਜਾਂ ਇਹਦਾ ਹਿੰਦੂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਈ ਜਾਂਦਾ, ਜਾਂ ਇਹਨੇ ਵਿਪਕਸ਼ੀ ਨੇਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮੀਆਂ ਲੱਭੀ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਔਰ ਸਪਸ਼ਟੀ- ਸਪਸ਼ਟੀਕਰਨ ਇਹਨੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇੱਕੇ ਚੀਜ਼ ਦੇਣੀ, ਦੇਖੋ ਜੀ ਵਿਪਕਸ਼ੀ ਜਿਹੜੇ ਮੇ ਦੇਸ਼ਦਰੋਹੀ ਮ, ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਪੈਰਵੀ ਕਰਦੇ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਦੇਸ਼ਦਰੋਹੀ ਗਰਦਾਰ ਮੈਂ ਆਗਾ ਗਰਦਾਰ ਬੀਜੇਪੀ ਵਾਲੇ ਜਿਹਨੇ ਸਾਰੇ ਜਵਾਨੇ ਕਨੇ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਆਘਾਤ ਕੀਤਾ, ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ ਔਰ ਦੇਸ਼, ਦੇਸ਼ ਇਹਨੇ ਮਾਫ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ। ਜਿਹੜੀ ਨਿਜਾਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾ ਦੇ, ਉਹ ਨਿਜਾਤ ਇੰਜ ਹੋਣੀ, ਮੋਦੀ ਕੀ ਹਟਾਉਣਾ ਹੈ, ਦੇਸ਼ ਕੀ ਵਿਸ਼ਵ ਗੁਰੂ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ।
जी, जी। जी। आपको लगता है कि जिस समय, अ, ये, अ, सत्यपाल मलिक जी सच बोलना शुरू हो गए थे, उन्हें नीतियों का पता चला था जब 300 करोड़ की बात उन्होंने फाइल की, की उसी टाइम तो उन्हें हटा दिया गया। अब जो, अ, अ, एलजी मनोज सिन्हा है, ये काफ़ी पहले ऐसे एलजी है जो इतने समय तक जम्मू कश्मीर के, अ, लेफ्टिनेंट गवर्नर, अ, के कार्य पद, पद पर से संभाल रहे हैं।
ਦੇਖੋ, ਇਹ ਹੋਰ ਵੀ ਅੱਗੇ ਕਾਰਜਕਾਲ ਚੱਲੀ ਸਕਦਾ। ਬੀਜੇਪੀ ਕਾਰਿਆਲਿਆਂ ਖਰਚਾ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਦਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ, ਕਿਉਂਕਿ ਰੋਜ਼ ਚੋਰ ਚੱਕਿਆਂ ਦੀ ਜੁਆਇਨਿੰਗ ਹੋਈਆਂ, ਰੋਜ਼ ਸੈਂਡਵਿਚ ਪਕੌੜੇ ਚਲਾ ਕਰਦੇ, ਤੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤੁਸੀਂ ਖਰਚਾ ਚਲਾਉਂਦੇ ਰਹੋਗੇ ਤੇ ਕਾਰਜਕਾਲ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਵੀ ਹੋਈ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਕੋਈ ਬੜੀ ਹੈਰਾਨਗੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬੜੀ ਸਾਰੀ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਹੁੰਦੀ, ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ੇਅਰ ਮਾਰਕੀਟ ਵਿੱਚ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਪੈਸਾ, ਇਹ ਬਸ ਉਹ ਚਲਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ ਹੋਰਡਿੰਗਾਂ ਸ਼ੋਰਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਲੱਗਾ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਖਰਚਾ ਕਿੱਥੋਂ ਚਲਾ ਕਰਦਾ? ਇਹ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹੀ ਪੈਸਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਲੁੱਟੀ ਲੁੱਟੀ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕਰਦਾ। ਐਕਸਾਈਜ਼ ਪਾਲਿਸੀ ਵਿੱਚ 2000 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦਾ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਕੇ ਘਾਟਾ ਪਿਆ, ਕੌਣ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੈ? ਅੱਜ ਲੈਂਡ ਮਾਫੀਆ, ਲਿਕਰ ਮਾਫੀਆ, ਹੁਣ ਸਕੂਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ, ਉਹ ਮਾਫੀਆ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੀ ਆਖਦੇ ਨਾ ਚਾਹ ਵਿੱਚ ਪੱਤੀ, ਇਹ ਪੱਤੀ ਉੱਥੇ ਪੁੱਜਾ ਕਰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹਦੇ ਥਰੂ ਜਾ ਕਰਦੀ ਨਾ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਕਾਰਜਕਾਲ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਹਾਂ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਸੱਚ ਬੋਲਗਾ, ਸਤਿਆਪਾਲ ਮਲਿਕ ਨੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ, ਸੱਚ ਬੋਲਿਆ, ਹਟਾਈ ਓੜਿਆ ਨਾ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸੱਚ ਬੋਲਗਾ ਉਸੇ ਹਟਾਈ ਹੋਣਾ, ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇਗਾ ਤੇ ਉਸੇ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਤੋਂ ਜਾਣੀ। ਔਰ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਵੀ ਚੱਲਦੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ। ਕਮਾਈ ਕਮਾਊ ਪੁੱਤਰ ਕੀ ਨਾ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਕਮਾਊ ਪੁੱਤਰ ਨਾ ਪਿਆਰੇ ਰੋਣੇ।
जी जी जी, धन्यवाद। ये थे हमारे साथ Partap Singh Jamwal, बड़ी बेबाकी से केंद्र सरकार की नीतियां और उन पर निशाना कसते हैं जो कहीं ना कहीं जन विरोधी हों। साफ तौर पर इन्होंने कहा कि कमाऊ पुत्र, ये बड़े बुजुर्गों की कहावत है, कमाऊ पुत्र सबको प्यारा होता है। इसीलिए एलजी मनोज सिन्हा इतने अरसे तक अभी जम्मू कश्मीर का उन्होंने कार्यभार संभाला है और उसी के चलते जब सत्यपाल मलिक जी ने सवाल उठाने शुरू किए, उन्होंने विरोध करना शुरू किया तो उन्हें जम्मू कश्मीर से हटा दिया गया। अब देखना यह है कि लगातार सत्यपाल मलिक जी का बयान जो है चर्चाओं में है। विपक्षी दल लगातार धावा बोले हैं कि आखिर हमारे 40 जवानों की शहादत का जवाब दो, जवाब दो। देखना यह है कि क्या केंद्र से कोई ऐसा बयान आता है, गृह मंत्री या देश के प्रधानमंत्री जनता को जब संबोधित करेंगे, क्या इस बयान को लेकर क्या वो कोई टिप्पणी करेंगे या इस बयान को लेकर कोई स्पष्टीकरण देते हैं? फिलहाल ये आने वाला अब समय ही बताएगा। पर ये कहेंगे सालों को घेरों में आज केंद्र सरकार को कहीं ना कहीं खड़ा कर दिया सत्यपाल मलिक जी के बयान ने। उन्होंने ये भी कहा कि कहीं ना कहीं जो देश के प्रधानमंत्री उन्हें करप्शन से ज़्यादा नफरत नहीं है, पर वही प्रधानमंत्री देश से कहते हैं कि यानी कि जम्मू कश्मीर की बात करें या देश की बात करें, भ्रष्टाचार मुक्त होगा। चलिए देखते हैं आने वाला समय क्या करवट लेता। अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें जरूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।